नमस्कार दोस्तों, आज फिर से मैं हाजिर हूं आपके सामने आपके अपने YouTube channel ABC classes में। दोस्तों, मैंने अपने पिछले लेक्चर में एक क्वेश्चन दिया था और मुझे पूरा उम्मीद है बहुतों ने नहीं किया होगा। दोस्तों हाय, मैं rajan verma, ये रहा ABC classes, आपका अपना YouTube channel. आज मैं थोड़ा सा बात करना चाहता हूँ आपसे। मैं ये कहना चाहता हूँ उन सारे स्टूडेंट्स से जो अपनी दोस्ती यारी में इस समय समय बर्बाद कर रहे हैं, बहुत घूम रहे हैं, उनके साथ अच्छा समय व्यतीत कर रहे हैं, तो उनको करना चाहिए, क्योंकि नौकरी मिलने के बाद इतना ये सब समय उनको वापस नहीं मिलेगा। ठीक है। और जो बच्चे बैठ के तैयारी कर रहे हैं अभी नौकरी पाने के लिए, वो पछताएंगे कि क्यों मैंने घूमा नहीं अपने दोस्तों के साथ। ठीक है, यही बात लागू होती है लड़कियों के ऊपर। अपनी सहेलियों से ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताएं, क्योंकि नौकरी लगने के बाद समय नहीं मिलता है। मैं खुद ही एक सरकारी कर्मचारी हूँ, अच्छे से समझता हूँ इन सारी चीज़ों को। दोस्तों, आज percentage मैं आपका ख़त्म कर दूँगा और ये मैंने प्रीवियस ईयर के, आपको दिखेगा नहीं, प्रीवियस ईयर के question, most important question, expected question, जैसा कि आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा, वो सारे क्वेश्चन हैं जो मैं आपको सारे सॉल्व कराऊंगा। ठीक है। और मैंने जितना अभी तक पढ़ा दिया है, और ये क्वेश्चन करने के बाद आपको percentage ख़त्म हो जाएगा आपका। मैं next chapter profit and loss शुरू करूँगा, बहुत ही शानदार तरीके से शुरू करूँगा। पहली क्लास अगर आपने छोड़ दी तो आगे समझना मुश्किल होगा आपको। ठीक है, तो मेरा percentage ख़त्म हो जाएगा चैप्टर, आप उसको फिर और बुक से क्वेश्चन उठा के लगाइएगा, प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन लगाइएगा, और कहीं कोई क्वेश्चन फंसे ना समझ में आए तो मास्टर जी के कमेंट बॉक्स में भेज दीजिएगा। बहुत ज़रूरी होगा तो मुझे मेल भी कर सकते हैं, मैं अपना मेल आईडी दे दूँगा, मेरे वैसे चैनल पे पड़ा हुआ है। ठीक है, चलिए तो आज का क्लास शुरू करते हैं। हाँ, आज मैं क्वेश्चन लिखूँगा और साथ में रफ भी करूँगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। आप लोग वीडियो को फॉरवर्ड कर लीजिएगा, डबल टैप करिएगा, 10 सेकेंड फॉरवर्ड हो जाएगा, नहीं तो सेटिंग में जाके अपनी स्पीड को बढ़ा लीजिएगा। ठीक है, ओके। तो ये मैंने एक क्वेश्चन दिया था होमवर्क में, है ना, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। चलिए मैं बताता हूँ इसको। A plus B का 20% परसेंट हटाने पे 100 से भाग करते हैं, आपको पता है, और बी का 50% ये भी आपको पता है। ये हो गया आपका 0 से 0 कट गया, 100 से 100 कट गया, ठीक है। तो आपका क्या हो गया, 2 से हम अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ब्रैकेट में 2 से अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 2a plus 2b equal to 5b, ठीक है। तो यहाँ से आपका हो जाएगा 2a equal to 5b और 2b को इधर लाएंगे तो माइनस का 2b, 2a equal to 3b और यहाँ से आपका a upon b equal to हो गया 3/2। तो a की वैल्यू कितनी आ गई, 3 आ गई, और b की कितनी वैल्यू आ गई, 2 आ गई। तो आपके पास वैल्यू गिवन ये है 2a minus b upon 2a plus b, ठीक है। अब आपकी a की वैल्यू को 3 रख दीजिए, b की वैल्यू को 2 रख दीजिए, 2 into 3 minus 2, 2 into 3 plus 2, ठीक है। 6 minus 2, 6 plus 2, 4 upon 8 equal to 1 upon 2। इसको कुछ बच्चे ऐसे भी कर सकते थे, 2a minus B है अपॉन 2a plus B है, ठीक है। हम क्या करें, इसमें b से भाग कर देते हैं, ऊपर भी b से भाग कर देते हैं, नीचे भी b से भाग कर देते हैं। 2a upon b minus b upon b, b upon b करेंगे तो 1 आ जाएगा, और 2a upon b plus 1, ठीक है। तो अब आप जानते हो a upon की b की वैल्यू आपने निकाल रखी है, तो हो जाएगा 2 into a upon b 3 upon 2 minus 1 upon 2 into 3 upon 2 plus 1। यहाँ से आपका 2 से 2 कट गया, यहाँ से 2 से 2 कट गया, 3 माइनस 1 2 और 3 प्लस 1 4, 1 अपॉन 2, ठीक है। दोनों तरीके से आपका आंसर आ जाएगा। मैं एक बार फिर से कहना चाहता हूँ, हमको ट्रिक नहीं आता है भैया, हमको तो नहीं आता, हम ऐसे ही पढ़ाते हैं, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाते हैं, ठीक है, और बच्चों को ऐसे समझ में भी आता है। एक बात और कह दें, ट्रिक होता क्या है, आप बेसिक को जब सीख लेते हैं, उसको जब फास्ट करने लगते हैं तो वही ट्रिक बन जाता है। अगर आप बेसिक सीखेंगे ही नहीं ना, तो ट्रिक कभी समझ में ही नहीं आएगा। जब बेसिक कंसेप्ट आपका क्लियर रहेगा तभी तो आप ट्रिक को समझ पाओगे कि हाँ ये डायरेक्ट अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। तो बेसिक समझना बहुत ज़रूरी है, मैं वहीं लेके चल रहा हूँ आपको, ठीक है। चलिए अब मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कराता हूँ, मैं नोट करूँगा, साथ में आप भी नोट कर लो, नहीं तो चाय पानी भी कर लीजिए आप लोग, क्योंकि आप लोग तो पॉज करके देखोगे, मास्टर जी को तो लिखना पड़ेगा ना। मैं जल्दी जल्दी लिखता हूँ। एक वर्ग की भुजा को मापने में 5% अधिक माप ले ली जाती है, माप ले ली जाती है, ठीक है। तो इसके क्षेत्रफल में, होने वाली त्रुटि प्रतिशत क्या है? त्रुटि कैसे लिखते हैं? ऐसे लिखते हैं, प्रतिशत क्या है, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक वर्ग की भुजा को मापने में 5% अधिक माप ले ली जाती है, ठीक है ना। मतलब जितना भी मापना था गलती से उसमें 5% अधिक ले लिया गया। मैंने आपको बताया था 5% अधिक है, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं 5/100 और इसको हम लिख सकते हैं 1/20। मतलब पहले एक वर्ग था जिसको गलती से मापा गया तो ये हो गया, ये पहले था और ये बाद में, ठीक है। तो पहले भुजा कितनी थी? 20 थी, तो ये भी 20, ये भी 20, और बाद में कितना हो गया जब 5% अधिक हो गया तो एक बढ़ गया, तो बाद में कितना हो गया, जब एक बढ़ गया तो कितना हो गया, 21 हो गया और 21। तो इसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? भुजा का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा स्क्वायर, मतलब 20 का स्क्वायर, क्षेत्रफल का, वर्ग का क्षेत्रफल भुजा स्क्वायर होता है, ठीक है। तो इसका 21 का स्क्वायर। अब 21 का स्क्वायर होता है 441 माइनस 400 बटे त्रुटि प्रतिशत निकालना है हमें। तो पहले जो था इससे ये हो गया ना, तो तुलना किससे की जाएगी? इससे तुलना की जाएगी, तो 400 नीचे आएगा, ठीक है। कितना आ गया आपका? 41 बटे 400 गुणे 100 कट गया आपका, तो कितना आ गया? 4 दाम 40 दशमलव 4 दूनी 8 और 5 चौक 20, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। चलिए अपने दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। नीरज की कमाई 60% घट जाती है और उसके बाद फिर 60% बढ़ जाती है, उसकी कमाई पर अंतिम हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। बहुत इजी है, मैंने अपने पहले लेक्चर या दूसरे लेक्चर में सब बता रखा है। आप क्वेश्चन करोगे ना आपको सब आएगा, बस पढ़ने की ज़रूरत है। तो इसका मैंने एक फॉर्मूला बताया था, plus minus x plus minus y plus minus x Into Y upon 100, plus minus घट जाती है तो माइनस, फिर बढ़ जाती है तो प्लस, और प्लस माइनस क्या होता है माइनस, माइनस और प्लस माइनस, 60 इंटू 60 अपॉन 100, तो ये तो जीरो हो गया, माइनस 3600 अपॉन 100, तो कितना हो गया माइनस 36%। और माइनस हम लिखेंगे नहीं, माइनस का मतलब है हानि। ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सारे रेलवे में पूछे हुए क्वेश्चन हैं, एनटीपीसी और ग्रुप डी, ये ग्रुप डी के क्वेश्चन चल रहे हैं। राम और रहीम की आयु का अनुपात, ये राम है, ये रहीम है, 10:11 है। तो रहीम की आयु, अब देखिए कल जो मैं आपको बता रहा था ए बी का कितना प्रतिशत होगा, ए बी ए का कितना प्रतिशत है, ए बी से कितना अधिक है, वो सारे कंसेप्ट मैंने बताए थे, वही यूज होगा। रहीम की आयु राम के प्रतिशत में क्या है, तो रहीम की आयु कितनी है 11। किसके राम के प्रतिशत में किससे तुलना कर रहा है, रहीम की आयु राम के प्रतिशत में, तो 10 गुणे 100, प्रतिशत में बदलने के लिए गुणा 100 का गुणा करेंगे, ये और ये कट गया, कितना आया 110%। ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। इतने इजी इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं ग्रुप डी में, और मैं जो पढ़ा रहा हूँ आपको उससे थोड़ा सा हाई लेवल पढ़ा रहा हूँ, सब आप करके आओगे। बस मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ अपने उन सारे दोस्तों के साथ शेयर करिए जिनको सच में बेसिक से ज़रूरत है मैथ की और वो पढ़ना चाहते हैं। चलिए चौथे क्वेश्चन पर चलते हैं। एक शहर में 75% जनसंख्या शिक्षित है। यदि शहर की कुल जनसंख्या 8896 है तो अशिक्षित लोगों की संख्या बताइए। देखिए इतने आसान आसान क्वेश्चन आते हैं और सच में यही क्वेश्चन आते हैं। आपको लग रहा होगा इतना आसान आता है, तो हाँ भाई यही आता है, इतना ही आसान आता है। ज़रूरत है आपको बेसिक कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए आपका, ठीक है। तो एक शहर में 75% जनसंख्या शिक्षित है, 100% थी, 75% जो है वो शिक्षित है आपका, तो जो अशिक्षित है वो 25% होगा। कुल जनसंख्या 8896 है, कुल जनसंख्या 8896 है, तो अशिक्षित लोगों की संख्या बताइए। अब इसमें से या तो 75% निकाल लीजिए, फिर जो बचेगा वो अशिक्षित होंगे, या फिर आप क्या करिए 8896 का 25% निकाल लीजिए। ठीक है, तो 8896 इंटू 25/100, ये 4 से कट गया, 25 चौक 100, और ये कट गया 4 दूनी 8, 4 दूनी 8, 4 दूनी 8, 4 चौक 16। ये आपका आंसर हो गया। क्वेश्चन लिखने में हमारी हालत ख़राब हो जाती है, सॉल्यूशन इतना छोटा सा होता है। किसी संख्या का भैया ध्यान दे लेना, ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिनको नहीं आता है ज़रा बिल्कुल ध्यान से सुनना। किसी संख्या का 30%, किसी संख्या का हमें नहीं पता तो x का 30%। जानते हैं ऐसे क्वेश्चन में क्या करना होता है? जैसे बोल रहा है चुपचाप वैसे ही इक्वेशन बनाते चले जाओ, आंसर निकल के सामने होगा। किसी संख्या का 30% मैंने किया, 120 के 15%, 120 के 15% से 21 अधिक है, मतलब कोई संख्या है जिसका 30% 120 के 15% से ये जितना भी होगा उससे 21 अधिक है। ये क्या है? 21 अधिक है। अगर ये अधिक है तो 21 को हम इधर जोड़ देंगे, तब तो ये दो, तो 21 तो पहले ही अधिक है, 21 और दो जोड़ दोगे तो दो बार 21 जुड़ गया ना। तो हम 21 को किधर जोड़ेंगे? इधर जोड़ेंगे, तो क्या होगा? हमारा इक्वेशन बराबर होगा। ठीक है, कहने का मतलब है अगर मान लो ये 100 है, 121, ठीक है, ये कितना था, मान लो ये 100 था, तो कह रहा है 21 की ये जो संख्या है ना ये इससे 21 अधिक है, तो 21 अधिक है आपको दिख रहा है। अब अगर 21 आपने इधर ही जोड़ दिया तब तो ये डबल हो गया ना, तो बराबर करने के लिए आप 21 किधर जोड़ोगे, इधर जोड़ोगे। ठीक है, ये छोटी सी बात आपको समझ में आ गई, अब आपसे गलती नहीं होगी। ठीक है, अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये और ये कट गया, और कुछ काट लें क्या, ये और ये कट गया, और कुछ काट लो, 2 5 6 10, 5 दूनी 10, 5 3 15, ठीक है, 2 6 12। देख लो बच्चों की तरह गुणा भाग करते हैं और एग्जाम में भी हम ऐसे ही करके सिलेक्ट हुए हैं।
ठीक है, बस आता है तो आपको टाइम नहीं लगेगा। 3x upon 10 equal to 6 3 18 और कुछ बचा क्या, प्लस 21, तो 8 1 9 2 1 3 और ये 3x upon 10, 3x equal to 39 into 10, 10 का मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा। अब क्या हो गया, x equal to 39 upon 3 into 10, 3 से ये कट गया, 3 1 कम 3, 3 3 का 9 गुणे 10 बराबर 130। x की वैल्यू क्या आ गई, 130। एक बात समझ लीजिए, मैं एक एक स्टेप करा रहा हूँ उन सबके लिए जिनको कहीं भी दिक्कत है तो वो हमसे बात तो कर नहीं पा रहे हैं, इसलिए मैं एक एक स्टेप करा रहा हूँ जिससे उनको दिक्कत ना हो। ठीक है। अच्छा, x की वैल्यू कितनी आ गई, 130 आ गई। हम इसको क्रॉस चेक करके देखें क्या, कहने का मतलब है x की वैल्यू 130 है तो मतलब 130 का 30%, ठीक है, कितना हो गया, 0 0 0 0, 13 3 39, ठीक है। 120 के 15% से, 120 का 15% कितना आएगा, 0 0 कट गया, फिर वही 5 दूनी 10, 5 3 15, 2 6 12, 18 आ गया। क्या ये 21, ये 18 से कितना अधिक है? मुझे तो 21 दिख रहा है। 8 में से 9 में से 8 गया 1, 3 में से 1 गया 2, तो ये इससे कितना अधिक है, 21 अधिक है। तो अगर 21 इधर ही जोड़ देते तब तो गड़बड़ हो जाता है ना, इसलिए 21 इधर जोड़ेंगे तो क्या होगा, बराबर हो गया। ठीक है, ये मैं समझाना चाह रहा था आपको। चलिए अपना अगला क्वेश्चन ये है, एक बल्लेबाज ने 120 रन बनाए जिसमें 7 चौके एवं 6 छक्के थे। विकेट्स के बीच में दौड़कर उसने कितने प्रतिशत रन बनाए? सब बच्चों वाले हैं ना, 120 रन बनाए, ठीक है। कौन था ये? विराट कोहली। 7 छक्के, 7 चौके और 8 छक्के। तो ये आपका चौका और ये आपका छक्का, तो एक चौके में 4 रन होता है और एक छक्के में 6 रन होता है। तो इधर से 28 रन बनाया उसने और इधर से 48 रन बनाया, ठीक है। मतलब चौके और छक्के से टोटल कितना रन बना लिया उसने, 8 8 16 6, 4 2 6 1 7, 76 रन उसने टोटल बना लिया, ठीक है। आपका टोटल रन कितना था, केवल चौके छक्के से 76 रन बना लिया। 120 रन था, उसमें से 76 माइनस कर दीजिए, 6, 11 में से 7 गया 4, कितना आया 46। तो कह रहा है ये 46 रन जो हैं विकेट्स के बीच में दौड़कर उसने बनाए हैं, ठीक है। तो अब ये 46 रन कितने प्रतिशत रन हैं जो ये बनाए हैं, ये कितने प्रतिशत हैं? तो 46 है और किसका 120 का। अरे टोटल का ही तो निकालेंगे भाई, टोटल का ही निकालेंगे ना। चलो काटो, 2 6 12, 2 दूनी 4, 2 3 6, ठीक है, 2 3 6, 2 5 10, 5 3 15, 5 हासिल लगाए, 5 दूनी 10 और 1 11/3। भाग कर लो, कितना आ जाएगा 3 त्रिक का 9 और कितना बचा 9 2 11, 3 8 24, 1/3, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ए की आमदनी बी की आमदनी से 25% अधिक है। बी की आमदनी ए की आमदनी से कितने प्रतिशत है? करा चुका हूं मैं, आपकी कॉपी में लिखा होगा। ए की आमदनी बी, तो ए है और ये बी है। बी की आमदनी से 25% अधिक है, ए अधिक है 25% बी से, तो बी को 100 मान लो और ये हो जाएगा 125। यहाँ तक ठीक है। अब कह रहा है बी की आमदनी, बी की जो आमदनी है कितनी है, 100 है। ए की आमदनी से कितने प्रतिशत है, तो ए की आमदनी कितनी है, 125 है। कितने प्रतिशत है, जितना पूछ रहा है उतना ही दिमाग लगाना है। ये मत सोचिएगा इतना आसान कैसे दे देता है, कुछ तो होगा, कुछ तो ट्रिक होगा, ऐसा कुछ नहीं है। 25 चौक 100, 25 25 और 5 दूनी 10, 0, 4 दूनी 8, 80% आपका आंसर है, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पर, चलिए चलते हैं। तो आपका 8वां और 9वां क्वेश्चन है, चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना। एक टोकरी में 480 सेब हैं, जिनमें से 288 सेबों को कुछ छात्रों में बांट दिया गया, तो टोकरी में शेष सेबों की संख्या क्या है, है ना। तो एक बढ़िया सा टोकरी है, उसमें सेब भरे हुए हैं, ठीक है।
कितने हैं? 480 सेब हैं, ठीक है, समझ में आ गया। 288 सेबों को कुछ छात्रों में बांट दिया गया। यहाँ से हमने 288 सेब निकाल लिए, बचा कितना भाई? 2 बचा और 9 बचा और 1 बचा, यही बचा, ठीक है ना। 10 में से 8 गया 2 और 17 में से 8 गया 9, 192 बचा आपका, ठीक है ना। तो टोकरी में शेष 480 सेब हैं, जिनमें से 288 सेबों को कुछ छात्रों में बांट दिया गया। कितने छात्रों में बांटा गया है? 288 सेब हैं, कितने छात्रों में बांटा गया है हमें नहीं पता, हम मान लेते हैं कितना, x छात्रों में बांट दिया गया, ठीक है, इंटू x, ठीक है। तो टोकरी में शेष सेबों की संख्या बताइए। अच्छा रुक जा भाई, क्वेश्चन ही गलत लिखा है। चलिए आपका ये अगला क्वेश्चन है। एक टोकरी में 480 सेब हैं, जिनमें से 288 सेबों को कुछ छात्रों में बांट दिया गया, तो टोकरी में बचे शेष सेबों की प्रतिशत क्या है? कितना सेब बचा है? 192 बचा है। टोकरी में कितने सेब हैं? 480। तो इसका प्रतिशत बताइए जो बचा हुआ है। भाई बहुत आसान है, 0 0 काट दो और 2 दूनी 4, 2 चौको 8, 2 9 18 और 2 6 12, ठीक है। और कटेगा, हाँ काट दो, 12 दूनी 24, 12 8 96, 2 चौको 8, 10 गुणे 40%। हम पहले ही बता चुके हैं कि पहाड़ा वाड़ा हमको याद नहीं है, हम बिल्कुल बेसिक तरीके से करते हैं। जब अपनी तैयारी कर रहे थे तब नहीं याद किए तो अब क्या याद करेंगे। वर्ष 2008 में कुल 37% कर्मचारियों ने कर अदा किया, ठीक है, कर मतलब टैक्स अदा किया। गैर कर कर्मचारियों की संख्या जिन्होंने टैक्स नहीं दिया है उनकी संख्या है 12,600। तो कुल कर्मचारियों की संख्या बताइए। अच्छा, जो टैक्स पेयर हैं वो 37% कर्मचारी है, तो नॉन टैक्स पेयर कितने हो गए? 43 और 63% हो गए आपके नॉन टैक्स पेयर हो गए, ठीक है ना, 100% होता है। अब उनकी संख्या कितनी है? 12,600, मतलब ये किसके बराबर है? 12,600 के। तो यहाँ से 1% बराबर कितना हो जाएगा? 12,600 बटे 63। और 100% हमें कुल कर्मचारियों की संख्या पूछ रहा है, तो कुल कर्मचारियों की संख्या 100% बराबर 12,600 बटे 63 गुणे 100। ये कट रहा होगा, देखो 3 दूनी 6, 6 दूनी 12, देखो हमको आता है पहाड़ा, दो ये बार में कट गया, 200 गुणे 100, अब देखो कितना हो गया 20000 0। तो कुल कर्मचारियों की संख्या कितनी है भैया? आंसर आ गया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। चलिए अपने अगले क्वेश्चन पर आते हैं। एक शहर की जनसंख्या 4% प्रतिवर्ष की दर से बढ़ती है। इसके साथ ही 1% की अतिरिक्त वृद्धि नौकरी खोजने वालों के अप्रवासन की वजह से होती है। 2 वर्ष के बाद जनसंख्या में प्रतिशत वृद्धि क्या होगी? बताइए क्या होगी? मान लेते हैं अभी जनसंख्या कितनी है गांव की, 100 है, 100% है, 100% है ना पूरी की पूरी। अगले साल क्या हुआ, 4% प्रतिवर्ष की दर से बढ़ती है और 2 साल तक बढ़ती है, तो 4% बढ़ती है, लेकिन 1% और जुड़ गया जो नौकरी खोज रहे हैं, शायद कोरोना वोरोना का समय चल रहा होगा और सरकार भी हो सकती है, तो कितना हो गया 5%। तो 5% की दर से बढ़ती है 5%, तो ये हो जाएगा 105/100 प्रतिशत है ना, गुणे 105/100, ठीक है। अब सॉल्व कौन करेगा, ये आपका आंसर आ गया। फिर काटो, 5 दूनी 10 0 और 5 दूनी 10 और 1, 5 चौक 20 और 5 दूनी 10 और 1, ये हो गया 441/4। अब भाग करोगे तो आ जाएगा 10.25, ठीक है। कितनी वृद्धि हो गई, इतने परसेंट की वृद्धि हो गई, ठीक है। 10वां क्वेश्चन कहता है एक 10 सेंटीमीटर की रेखा भूल से, मतलब गलती से, वह 12.5 सेंटीमीटर मापी गई, ठीक है। सही क्या था, 10 सेंटीमीटर, और गलती से क्या कर दिए, 12.5 सेंटीमीटर, ठीक है, हो जाता है। तो कितना कितना गलती किए हैं, गलती कितना किए हैं भाई, 2.56 तो किए हैं। तो 2.5 को 10 से कितने, जो 2.5 गलती हुआ है वो इसी पे तो हुआ है, मूल संख्या आपका जो सही वाला था, तो 10 से भाग कर दो, ठीक है। इका हटाओ, 0 आ गया, ये और ये कट गया, कितना आ गया 25%। मतलब सच में रेलवे के ग्रुप डी और NTPC में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए अपने 11वें क्वेश्चन पर चलते हैं। ये 12वां है आपका। यदि ए का x percent और बी का y percent एक समान है तो बी का z percent होगा। ऑप्शन है ए का y बटे z percent, ए का x x x percent upon y, A का x y upon z percent, A का y upon z percent. ठीक है, चलो देखते हैं क्या होगा। ए का x percent, ए का x percent, B और बी का y percent और बी का y percent समान है, तो बी का z percent होगा, कितना होगा। यहाँ से काम करते हैं, ये काट लेते हैं। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, ये हो गया आपका a x equal to b y। यहाँ पे हमें किसकी वैल्यू b है, तो हम यहाँ से b की वैल्यू निकाल लेते हैं। ठीक है, तो ए एक्स अपॉन वाई को नीचे ले आएंगे बराबर b, तो b की वैल्यू क्या आ गई, ए एक्स अपॉन वाई। ठीक है, तो हम b की जगह क्या रख देंगे, b की जगह वैल्यू रखने पर a x upon y into z upon 100। ठीक है, ऑप्शन कैसे दे रखा है, ए का ए का ए का ए का, तो इसको आप क्या लिखोगे, ए का एक्स और जेड बटे वाई और 100, मतलब बटे में 1/100 को अगर हम हटाएंगे तो साइन किसका आएगा, percentage का आएगा। ए का एक्स जेड अपॉन वाई, ये जेड होगा यहाँ पे, x z upon y percent. ठीक है, ठीक है ना। मदन हर महीने 12,000 रुपये कमाता है। वह इसका 30% खाने पर, 15% कपड़ों पर, 25% बच्चों की शिक्षा पर, 4% अन्य जगह खर्च करता है। तो इसके द्वारा की गई बचत क्या है? बहुत आसान है। पहले तो कमाता कितना है? 12,000, ठीक है, ये इसकी क्या है? आय है, ठीक है। खर्चा कितना करता है? खर्चा करता है 30% प्लस 15% कपड़ों पर प्लस 25% और प्लस 4%। ये टोटल खर्चा ही तो है उसका। 5 5 10, 4 14 4, हासिल लगा 1, 3 2 5 1 6 और 1 7। खर्चा 74%। आय बराबर क्या होता है? एक बात बताइए, जब खर्चा 74% करेगा तो बचत कितना करेगा? सबको पता होगा। आप 100 रुपये में से 74 रुपये खर्चा कर दोगे तो बचत कितना होगा? घटाओ, 86, 26% है ना। कितना हो गया आपका बचत? 26%। तो वही तो पूछ रहा है कि उसके द्वारा की गई बचत कितनी है। कुल आय आपको पता है 12,000, तो बचत कितनी हो गई? 12,000 है। 12,000 का आप 26% निकालोगे तो बटे 100 और 0 से 0 काट दिया, ठीक है, तो क्या बचा? 12 गुणे 120 गुणे 26, ठीक है। तो 12 6 72 का 2 हासिल लगा 7, 12 दूनी 24, 24 और 7 31, यही होगा ना, 24 6 30 31। ये क्या हो गया? ये बचत हो गया उसका, मदन का, ठीक है। आसान था। चलें अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए 13वां प्रश्न क्या कह रहा है, एक परीक्षा में गणित के विषय में अंकिता को एकता से 10% कम अंक प्राप्त होता है। ये आपकी अंकिता है, ये आपकी एकता है, ठीक है। तो अंकिता को एकता से 10% कम अंक प्राप्त होता है, अंकिता को 81 अंक प्राप्त होता है, तो एकता को प्राप्त अंक ज्ञात कीजिए। कुछ नहीं है, दो तरीके से कर सकते हैं, कई तरीके से कर सकते हैं। तो 10% कम अंक प्राप्त होता है, अंकिता को एकता से 10% कम अंक प्राप्त होता है, तो मतलब अगर इसको 100 पर 100 अंक प्राप्त होता है तो इसको 90 अंक प्राप्त होगा। 100% प्राप्त होता है तो इसको 90% प्राप्त होगा। ठीक है, तो कह रहा है कि अंकिता का अंक जो है 81 अंक है, तो 90% जो अंकिता का है वो 81 के बराबर है, 90% 81 के बराबर है। तो यहाँ से 1% किसके बराबर होगा, 81/90, ठीक है, 90, ठीक है। तो ये हो गया आपका 90, 1%। तो बोल रहा है एकता को प्राप्त अंक ज्ञात कीजिए, तो 100% निकाल लें। अगर 100% इसका निकाल लें तो 81/90 गुणे 100, ये और ये काट देंगे, 9 9 कितना हो गया 81 और 9 दहम 90। तो एकता को प्राप्त अंक कितने हैं, 90। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन को पढ़िए। एक स्कूल में लड़कों और लड़कियों का अनुपात 2:3 है। यदि 25% लड़के और 30% लड़कियां छात्रवृत्ति धारक हैं तो विद्यालय में छात्रवृत्ति ना प्राप्त करने वालों का प्रतिशत क्या है। चलिए ठीक है, हम देखते हैं। ये जो बॉयज़ हैं और जो गर्ल्स हैं इनका रेशियो 2 और ये 3 है। ठीक है, एक काम करिए, हम 2 और 3 को क्या करते हैं 200 मान लेते हैं, मतलब थोड़ा सा संख्या बढ़ा लेते हैं, छात्र है ना, थोड़ा सा ज़्यादा कर लीजिए, आसानी रहेगा। अब कह रहा 25% और 30% लड़कियों, मतलब ये जो छात्र हैं इनको छात्रवृत्ति मिलता है, तो जिनको छात्रवृत्ति मिलता है 25% और 30%, तो 5 और 5 55% बच्चों को छात्रवृत्ति मिलता है। ठीक है, तो कितने परसेंट बच्चों को नहीं मिल रहा है, 45% बच्चों को नहीं मिल रहा है, का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे बच्चे, कुल बच्चे कितने हो गए, कुल विद्यार्थी 500 हो गए, और जिनको छात्रवृत्ति नहीं मिल रही है वो कितने हैं, 45% हैं। तो 500 का 45% निकाल लीजिए, तो इनको क्या है, इनको छात्रवृत्ति नहीं मिलती, नहीं मिल रही है। तो आप इसको काट दो, ठीक है, और ये क्या हो गया, 5 20 2 22, तो 25, 5 20 2 22। ठीक है, इतने छात्र हैं जिनको छात्रवृत्ति नहीं मिल रही है, ठीक है ना। चलिए ठीक है, 15वां क्वेश्चन है, 605 मिठाइयाँ कुछ बच्चों के बीच इस तरह वितरित की गईं कि प्रत्येक बच्चे को मिली कुल मिठाइयों की संख्या कुल बच्चों की संख्या के 20% है। प्रत्येक बच्चे को कुल कितनी मिठाइयाँ प्राप्त हुई? आपके ऑप्शन है 10, 11, 12, 13। आपको ऑप्शन दे रखा है। मैं अभी इसको सॉल्व करा रहा हूँ, लेकिन कुछ बच्चे वीडियो को पॉज कर लें और ट्राई करें। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और यहाँ पे आपका दिमाग कितना चलता है पता चल जाएगा। देखिए मैं जितने क्वेश्चन करा रहा हूँ सब RRB based है और ये मैं प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन उठा के आपको करा रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ कि मैं जितना पढ़ा रहा हूँ उसको प्रॉपर नोट्स बनाइए। अगर मैं आपसे कह रहा हूँ कि इसके बाहर क्वेश्चन नहीं आ रहा है, मैं एक चैप्टर में अगर आपको 40 से 45 50 क्वेश्चन कराता हूँ, अगर उसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिल जाते हैं, आपको सिर्फ अंक बदले हुए मिलेंगे, तो आप कितनी आसानी से क्वेश्चन को कर ले जाएंगे। तो प्रॉपर नोट्स बनाइए। और आपका अप्रैल से एग्ज़ाम होगा ग्रुप डी का, अभी तो NTPC का चल रहा है, और मैं जनवरी फरवरी मार्च तक आपके सारे चैप्टर ख़त्म करा दूंगा और आपको प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कराऊंगा अपने चैनल पर, ठीक है। आप लोग बस मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए और प्लीज़ उन सारे बच्चों को शेयर कीजिए जो आप लोगों का ग्रुप बना होगा, हाई railway group D का, आप लोग तैयारी करते होंगे, उनको शेयर करिए कि बेसिक से पढ़ाया जाता है, कंसेप्ट क्लियर किया जाता है, ठीक है। उनको बहुत मदद मिलेगी। और मेरे पढ़ाने से किसी की जॉब लग जाती है तो इससे ज़्यादा खुशी और कुछ नहीं हो सकती। मैंने और भी लोगों को पढ़ाया है, अपने दोस्त ही हैं, मेरे दोस्त हैं, उनकी भी सरकारी नौकरी लग गई है, ठीक है। मैं अभी तक ऐसे ही अपने दोस्तों को पढ़ाता था फ्री में। तो क्या हुआ कि मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ। तो दोस्त ने कहा कि भाई मेरा रेलवे का GS तैयार है, रीजनिंग भी मेरा ठीक है, यार मुझे मैथ पढ़ा दे। मैंने कुछ दिन उसको घर पे अकेले शाम को जब मैं ड्यूटी से आता था तो उसको पढ़ाता था, ठीक है। कुछ दिन पढ़ाने के बाद मैंने कहा, वो डेली मेरे घर आता था, 1 घंटा बैठता था, तो उसका वो अकेला पढ़ता था, मैं अकेले बच्चे को पढ़ाता था, क्योंकि जॉब के पहले मैं ट्यूशन पढ़ाता था, फिर उसके बाद बीच में छोड़ दिया, मेरी पोस्टिंग बाहर हो गई थी, अब मैं वापस लखनऊ में आ गया हूँ। तो मैंने उससे कहा कि भाई मैं तुझे सब कुछ पढ़ाऊँगा, लेकिन अब तुम मेरे घर मत आओ, मैं यूट्यूब पे पढ़ाऊँगा। और जैसे तुम हो, तुमको इन क्वेश्चन की ज़रूरत है, तुम्हें समझने की ज़रूरत है, ऐसे और भी प्यारे प्यारे बच्चे होंगे जो पढ़ना चाहते हैं और मेहनत करना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं ये कर रहा हूँ, ठीक है। आप प्लीज़ अच्छे से पढ़ाई करिए, ठंड का मौसम है, रजाई में बैठिए और दिन भर पढ़ाई करिए, ठीक है। आप अभी 3 महीना मेहनत कर लेंगे, आपके आगे के 40 साल 50 साल बन जाएंगे। तो इस 3 महीने को बिल्कुल 8 घंटा 10 घंटा पढ़ाई करिए, कुछ मत छोड़िए, सब पढ़िए, ठीक है। मैथ मेरी जिम्मेदारी है। रीजनिंग में अगर कुछ पढ़ना है, रीजनिंग भी मुझे पूरी आती है। कोई भी टॉपिक पढ़ना है, मैं चाहता हूँ कि मैं एक ही सब्जेक्ट लेके चलूँ, लेकिन आप लोग अगर मुझे कमेंट बॉक्स में बताते हैं कि कुछ और पढ़ना है, रीजनिंग सेक्शन में आपका कुछ वीक है, मैं रीजनिंग की क्लास भी शुरू कर दूंगा, टाइम निकाल के कर दूंगा। सैटरडे संडे मेरा ऑफ रहता है, मैं उस 2 दिन में रीजनिंग की क्लास कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन पे बढ़ते हैं आगे। आप लोग बहुत अच्छे से मेहनत करिए, ठीक है। ये बहुत बड़ी भर्ती है, बहुत बड़ी वैकेंसी है। एक बार अगर ये मौका निकल जाएगा तो आप लोग को दोबारा नहीं मिलेगा। आगे लेखपाल की 8, 10, 12 हज़ार वैकेंसी आने वाली है, 9,500 दरोगा की आने वाली है। मैं पुलिस में भी रह चुका हूँ, छोड़ दिया, अब उसकी भी तैयारी कराऊंगा, ठीक है। 605 मिठाइयाँ, चलिए अब ध्यान दीजिएगा जो मैं कह रहा हूँ। 605 मिठाइयाँ कुछ बच्चों के बीच इस तरह वितरित की गई कि प्रत्येक बच्चे को मिली कुल मिठाइयाँ, मतलब एक एक बच्चे को जितनी मिठाइयाँ मिलती हैं, मिठाइयों की संख्या, एक एक बच्चे को जितनी मिठाइयाँ मिलती हैं, कुल बच्चों की संख्या के 20% है। तो बच्चों की जो भी संख्या है उसका 20% जो है वही बच्चों को मिठाइयाँ मिलती हैं। तो हम सबसे पहले मान लेते हैं, माना बच्चों की संख्या कितनी है, x है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, प्रत्येक बच्चे को मिठाइयाँ मिली, प्रत्येक बच्चे को मिली कुल मिठाइयों की संख्या, प्रत्येक बच्चे को मिली कुल मिठाइयों की संख्या किसके बराबर है, जितने बच्चे हैं, मतलब कितने बच्चे हैं, x बच्चे हैं, उसका 20% है। उसका जो 20% है, प्रत्येक बच्चे को मिली कुल मिठाइयों की संख्या कितनी है, जितने बच्चे हैं उसका 20% जो आया, ये क्या आया आपका, ये अगर इसको आगे हम सॉल्व करें, ये और ये कट गया, 0.2x। अब ये क्या है, ये मिठाइयाँ हैं, ठीक है, ये क्या है? ये मिठाइयाँ हैं। प्रत्येक बच्चे को, एक एक बच्चे को इतनी मिठाई मिली है। ठीक है, एक एक बच्चे को कितनी मिठाई मिली है? इतनी मिठाई मिली है। तो कुल बच्चों को, एक बच्चे को इतनी मिठाई मिली है, तो कुल बच्चों को मिली मिठाइयाँ कितना होगा? हम ये कहते हैं आपसे कि 10 बच्चे हैं और प्रत्येक बच्चे को 5 रुपये मिला है। प्रत्येक बच्चे को कितना मिला है? 5 रुपये मिला है। और 10 बच्चे हैं तो 10 बच्चों को कितना रुपये मिलेगा? तो 10 बच्चों को कितना रुपये मिलेगा? 10 10 लिखेंगे और वो जो 5 रुपये प्रत्येक बच्चे को 5 मिल रहा है तो 5 से गुणा करेंगे। ऐसे ही कुल बच्चों को मिली मिठाइयाँ, कुल बच्चे कितने हैं? x हैं, और एक बच्चे को कितनी मिठाई मिल रही है? इतना, 0.2x। ठीक है, अब इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा 0.2x square. ठीक है ना, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। फिर क्या कहता है, प्रत्येक बच्चे को कुल कितनी मिठाइयाँ मिली। ठीक है, अच्छा 605 मिठाइयाँ कुछ बच्चों के बीच इस तरह वितरित की गई। अच्छा, अब ये क्या हो गया, कुल बच्चों को मिली मिठाइयाँ। अब ये क्या है, ये मिठाइयों की संख्या है, ये कुल मिठाई है। कुल मिठाई जैसे 10 में 5 का गुणा करने पे कुल रुपया निकल जाता है 50 रुपया, वैसे ही कुल बच्चों में एक बच्चे को जितनी मिठाई मिली है गुणा करेंगे तो कुल मिठाइयों की संख्या आ गई। कुल मिठाइयों की संख्या है 0.2x square और यहाँ पे कितना है 605, तो यही तो बराबर होगा ना इसके। तो हम यहाँ से x² बराबर अगर निकाल लें, x² बराबर तो 605 बटे 0.2, हटा दो भाई, ठीक है, हटा दिया मैंने, काट लो, 2 3 6 0, 2 दूनी 4, 2 5 10, x² बराबर आ गया 3025। ठीक है, तो x को हटाएंगे, x² बराबर ये क्या हो गया, ये 55 का स्क्वायर है आपका, स्क्वायर से स्क्वायर कट गया तो x बराबर कितना आ गया 55। ठीक है, x बराबर क्या आ गया, 55, ठीक है ना। x क्या है, बच्चों की संख्या है, बच्चों की संख्या कितनी आ गई, 55 आ गई, ठीक है भाई। पूछ क्या रहा है, प्रत्येक बच्चे को कुल कितनी मिठाइयाँ प्राप्त हुई। प्रत्येक बच्चे को कुल कितनी मिठाइयाँ मिली थी, प्रत्येक बच्चे को मिली थी 0.2x, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 0.2 और x की जगह हम 55 का गुणा कर देंगे, है ना। तो प्रत्येक बच्चे को जो मिठाई मिली वो कितना हो जाएगा, इसको आप हटाओगे 10 हो जाएगा, और 2 5 6 10, और ये 5 से कटा 11, ठीक है। तो एक एक बच्चे को कितनी मिठाइयाँ मिली हैं, 11। अच्छा एक चीज़ और, ये देखिए सबसे पहली चीज़ 20 तक पहाड़ा याद कर लीजिएगा, 30 तक कम से कम 30 तक स्क्वायर रूट याद करिए और 20 तक क्यूब रूट याद करिए, ठीक है। मुझे 20 तक पहाड़ा नहीं याद है, क्यूब रूट और स्क्वायर रूट याद है। तो एक्स स्क्वायर बराबर 30 25 है। अगर मान लेते हैं 30 तक आपको याद है, लेकिन पूछा अब ये आ गया 55 का, हम इसको अगर ऐसा कुछ आ जाता है तो हमें पता होना चाहिए कि हम स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं, परफेक्ट स्क्वायर रूट। 30 और 25 है, सीख लीजिए, ठीक है। हम दो दो इधर से राइट हैंड साइड से दो का जोड़ा बनाते हैं, दो दो का जोड़ा बनाते हैं, बन गया दो दो का जोड़ा। नहीं बनता तो भी उसका तरीका होता है, लेकिन अभी बन गया तो बन गया। अब हम ऐसा पहाड़ा पढ़ते हैं, जो पहाड़ा पढ़ेंगे उसको उतनी बार ही पढ़ना है। तो पचहम 25, ठीक है। अब इसमें से घटा तो कितना आया, 5 आया। और जिस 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 पहाड़े को पढ़ते हैं उतनी बार ही पढ़ते हैं और उतना ही यहाँ पे जोड़ते हैं, 10 हो गया। और यहाँ पे जो बचा है, जो जोड़े में है, उसको पूरा उतारते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब हम यहाँ पे किस नंबर का गुणा करें कि ये पूरा का पूरा कट जाए, और जिस नंबर का गुणा करेंगे उसको उतनी बार ही करना है। मतलब अगर हम यहाँ 5 का गुणा कर दें, है ना, 5 का 5 बार में, तो पचहम 25 और 5 इक्कम 5, तो ये कट गया। तो आपका परफेक्ट स्क्वायर रूट क्या आ गया, 55 आ गया, ठीक है ना। ये मैंने आपको बता दिया। क्वेश्चन को एक बार फिर से जल्दी से देख लेते हैं कि कह रहा था कि बच्चों की संख्या मैंने मान लिया x है, प्रत्येक बच्चे को जो कुल मिठाई मिल रही थी, एक बच्चे को जो मिठाई मिल रही थी वो कुल बच्चों का 20% था, तो कुल बच्चों का 20% 0.2x आ गया, ठीक है। अब कुल बच्चों को मिली मिठाइयाँ, एक बच्चे को इतनी मिठाई मिली है, कुल बच्चों को कितनी मिलेगी, तो कुल बच्चे x हैं और मिठाई की संख्या इतनी है, तो गुणा करेंगे, ये कुल मिठाइयाँ निकल के आ गई। कुल मिठाइयों की संख्या 605 है, तो इसको 605 के बराबर करेंगे। यहाँ से x की वैल्यू आ गई 55। पूछ रहा था प्रत्येक बच्चे को कुल कितनी मिठाइयाँ मिली, तो प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाई मिल रही थी, 0.2x, तो यहाँ पे हम x की वैल्यू रख देंगे तो कितनी आ गई, 11। ये 2016 के NTPC में पूछा गया प्रश्न था। ठीक है, चलिए अब हम कुछ सवाल रह गए हैं उसको अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तब तक आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए। ओके, नमस्कार।